कि शायद मेरी नानी मुझे से खुश हो जाएं मेरी नानी मुझे से खुश हो जाएं और वो खुश होकर के मुझे वो जो संदू को पहे जोड़ जे रहें देरें दोस्तों यह आप देख रहे हैं यह गाउं का दर्वाजा है मैन इंट्री जो होती है और मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह दर्वाजे के ओपर जो शेर बने हुए है यह शेर देखिया आप करीब से यह शेर हमारे नाना जो हमारे प्रणान बने ते उस जमाने में तो वो उनके नाम की आधर पर इस पर शेर बनाए गए थे जैसा मैंने सोना है अपने बड़ो तो मुझे वो अपनी बाते ही आदाई तो मैं सोचा क्योंना थोड़ा सा बता दूं दिखा दूं लोगों को दोस्तों को यह गाओं है एंड यह रास्ता यह देखिया बड़ा अच्छा मतलब जबर्दस्त नजारा है बड़ा मजा मुझे यह साही राते हुए यह मंदिर है और वो सारे चीज़े हैं आपके सामने है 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 दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरे जवान खान सिंगर आज आपके सामने लाया हूं कि यह जो मैंने आपको दिखाया है दरवाजा यह मेरे परनाना मैं आपको जैसे बदा चुका हूं कि मेरे परनाना जब प्रधान बने थे त आप लोग कैसे हैं? मैंने सोचा मैं इदर से निकल के जा रहा था कि क्यों ना एक चीज मुझे मेरी नानी के जो फादर है ये उनके बारे में मैं बता रहा हूं आप लोग को जो की मेरी नानी है माशारला बड़ी नहाया शरीफ इनसान है जो बात है और जलेबी की तरह हो अबना दोर याद आए याद आए हो सकता नहीं तो बात याद आए उनको क्योंकि उनके सामने ही वह प्रिधान बने और यह चीज मनाई गई और मैं सोचा कि शायद मेरी नानी मुझे से खुश हो जाए और वह खुश होकर के मुझे संदूब में पैसे आते हैं पैसे आते उनका पैसे गिनने का जो अंधाज है न वो बबाद च्छय लगता है मुझा लिगम तो मैं सोचा के शहाद हो सकता है वो पैसे नानी मुझे दे neden मतलब के मेरे मेरे धिवते लिज्वान ने मेरा मन खुश कर दिया तो कि भी ये सारे पैसे रिजवान नहीं करेंगे तो मैं सोचा शायद ऐसा उनके दिल में कर खैना जाए और तो बस यही सोच कर मैंने बनाया और कुछ आप लोग से बात हो जाएंगी